हेलो फ्रेंड्स, मैं कुंदन शर्मा आप लोगों का फिर से welcome करता हूं अपने चैनल YMW solution में। तो फ्रेंड्स, मैंने लास्ट के Tender video में आपको बताया था कि Central Government, State Government या जितने भी Central PSU या State PSU है, आप उसका जो Tender है एक ही पोर्टल पे आप कहां पे देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आज के video में आपको बताने वाला हूं कि आप Tender को कैसे search कर सकते हैं, tender by location, tender by organisation और tender बाय क्लासिफिकेशन के थ्रू। और फ्रेंड्स, मैंने इस video में आपको Tender डिटेल जो है आपको पूरा describe करके मैंने आपको बताया है। तो फ्रेंड्स, आप मेरे इस video में शुरू से अंत तक बने रहें ताकि आपको इस video की पूरी जानकारी मिल पाए। और फ्रेंड्स, video अच्छा लगे तो आप इसको Like एंड share जरूर करें और मेरे channel को subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों, video को स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड्स, आपको अपना ब्राउज़र ओपन कर लेना है और आपको उसमें टाइप करना है e tenders dot G O V dot in. जैसे ही आप e tenders dot G O V dot in type करेंगे तो फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज ओपन होके आ जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है central public procurement portal. Friends, आपके पास में Central PSU का website ओपन होके आ गया है। तो फ्रेंड्स, मैं आज आपको Tender search करने का तरीका बताने वाला हूँ कि आप Tender कैसे search कर सकते हैं, प्लस Tender का जो डिटेल होता है उसको मैं describe करने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, आप लेफ्ट साइड में देख रहे हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, tender by location, tender by organisation, tender by classification, इतने सारे ऑप्शन हैं। आप इसके थ्रू जो है आप अपने Tender को search कर सकते हैं। फिर उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे search का ऑप्शन है, आप इस search के थ्रू भी जो है आप search कर सकते हैं Tender को। तो पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि आप tender बाय लोकेशन के थ्रू कैसे आप Tender को search कर सकते हैं। तो पहले आप tender बाय लोकेशन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप tender बाय लोकेशन पे क्लिक करेंगे, आप देख रहे हैं यहाँ पे क्या आया हुआ है, प्लीज़ एंटर the city और लोकेशन, यानी कि आप जिस भी लोकेशन का, यानी कि आप जिस भी सिटी का Tender search करना चाहते हैं, आपको उस सिटी का यहाँ पे नाम मेंशन करना पड़ेगा। जैसे कि मैं धनबाद लोकेशन का Tender search करना चाहता हूँ तो मैं धनबाद यहाँ पे लिखूंगा। उसके बाद ये कैप्चा जो है इसको फिल कर देना है। यहाँ पे आप देख रहे हैं मैंने यहाँ कैप्चा फिल कर दिया है। उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करेंगे, आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, धनबाद लोकेशन के लिए सिर्फ एक ही Tender अभी अवेलेबल है, जिसका ऑर्गेनाइजेशन का नाम है BSNL, यानी कि भारत संचार निगम लिमिटेड। तो आप यहाँ से क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं कि क्या चीज़ का वो Tender निकला हुआ है। तो आप देख रहे हैं जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके पास में Tender डिटेल ओपन होके आ जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे बेसिक डिटेल लिखा हुआ है। बेसिक डिटेल में क्या-क्या चीज़ कंटेंट रहता है वो हम लोग देखते हैं। पहला जो है ऑर्गेनाइजेशन चेन, यानी कि कौन सा ऑर्गेनाइजेशन का नाम है। आप देख रहे हैं यहाँ पे भारत संचार निगम लिमिटेड लिखा हुआ है, यानी कि BSNL, यानी कि BSNL Jharkhand का भी Tender निकला हुआ है। और उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, Tender रेफरेंस नंबर। ये Tender रेफरेंस नंबर है, आप इसको नोट डाउन करके रख लेंगे। Tender आईडी लिखा हुआ है, आप Tender आईडी भी जो है नोट डाउन करके रख सकते हैं। फिर उसके बाद आप देख रहे हैं Tender टाइप। फ्रेंड्स, आपको याद होगा कि मैंने Tender Part 1 video में आपको बताया था कि Tender के टाइप कितने होते हैं। तो उसी Tender में मैंने आपको बताया था कि हम लोग सिर्फ ओपन Tender और लिमिटेड Tender के बारे में बात करेंगे। तो देख रहे हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे लिखा हुआ है Tender टाइप, यानी कि ओपन Tender है ये। उसके बाद Tender कैटेगरी लिखा हुआ है, यानी कि Tender का कैटेगरी क्या है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे गुड्स लिखा हुआ है। उसके बाद आप देख रहे हैं पेमेंट मोड लिखा हुआ है ऑफलाइन, यानी कि आप इसका पेमेंट जो है ऑनलाइन नहीं कर सकते, आपको इसके लिए डिमांड ड्राफ्ट बना के जो है आपको सबमिट करना पड़ेगा। उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ फॉर्म ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, वो फिक्स रेट है।
तो फ्रेंड्स आप इस प्रकार से जो है यहाँ चेक कर लेंगे, इसमें और कुछ ज़्यादा ऐसा जानने की जरूरत नहीं है। तो हम लोग थोड़ा स्क्रॉल डाउन करते हैं। उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हो पेमेंट इंस्ट्रक्शन। जैसा कि मैंने आपको बताया कि पेमेंट मोड जो है वो ऑफलाइन है, तो आप देख रहे हैं ऑफलाइन में किस किस टाइप से आप पेमेंट कर सकते हैं। पहला जो है बैंकर चेक, दूसरा जो है डायरेक्ट क्रेडिट कर सकते हैं, फिर तीसरा जो है डिमांड ड्राफ्ट। तो ये तीन ऑप्शन है आपको ऑफलाइन पेमेंट करने का। फिर उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है covers information number of cover to, मतलब कि आपको कितने कवर यानी कि आपको कितने बिड तैयार करने पड़ेंगे इस Tender को फिल करने के लिए। पहला जो बिड होगा उसको टेक्निकल बोलते हैं। टेक्निकल बिड के अंतर्गत में आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट जो है आपको रखने पड़ेंगे। पहला जो है Tender फी, फिर उसके बाद bid security declaration, exempted certificate, फिर all eligibility document scan in one file, ये भी, ये दोनों जो है आपको पीडीएफ फॉर्म में होना चाहिए। Then उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पर टेक्नो कमर्शियल कंप्लाइंसेस जो है आपको डॉट एक्सएलएस फाइल में आपको देना पड़ेगा। Then उसके बाद देख रहे हैं फिनेंशियल बिड। फिनेंशियल बिड में आपको जो है फाइनली जो है बी ओ क्यू आपको सबमिट करना पड़ेगा डॉट एक्सेल फाइल में। उसके बाद मैं स्क्रॉल डाउन करूंगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ Tender फी डिटेल, यानी कि Tender फी जो है पाँच सौ नब्बे रुपये आपको लगेगा। फी पेएबल टू, किसको फी पे करना है, बी एस एन एल को करना है। Fee payable at B S N L. फिर देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है Tender फी एग्जम्पशन अलाउड, यानी कि फ्रेंड्स इसमें आपका Tender फी जो है एग्जम्पशन हो सकता है अगर आपके पास में एम एस एम ई या किसी भी एस एस आई का सर्टिफिकेट है, आप आराम से जो है Tender फी एग्जम्पशन और ई एम डी फी एग्जम्पशन ले सकते हैं। उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ E M D fee detail, E M D amount जो है जीरो जीरो है। आप यहाँ देख रहे हैं कि E M D through B G S T और E M D exemption allowed, यानी कि ई एम डी में एग्जम्पशन अलाउड नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे नो लिखा हुआ है। E M D fee type fixed है और आपको नील, इसमें आपको ई एम डी कुछ भी पे नहीं करना है। उसके बाद आप स्क्रॉल डाउन करेंगे, आप देख रहे हैं यहाँ पे वर्क आइटम डिटेल है, यानी कि क्या चीज़ का काम है वो आपको यहाँ पे मेंशन किया गया है। यहाँ सप्लाई का Tender है, इसलिए लिखा हुआ सप्लाई ऑफ मार्केटिंग आइटम्स, ठीक है। आपको यहाँ कुछ मार्केटिंग आइटम्स का आपको सप्लाई करना पड़ेगा। आपको याद होगा मैंने Tender पार्ट टू video में मैंने आपको बताया था कितने कैटेगरी में ऑर्गेनाइजेशन जो है अपना Tender इशू करती है, तो जिसमें मैंने आपको बताया था सप्लाई, सर्विस और वर्क। तो आप देख रहे हैं ये सप्लाई का काम है, सप्लाई ऑफ मार्केटिंग आइटम्स। यहाँ डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है कि supply of marketing item in Dhanbad B A, यानी कि आपको कुछ मार्केटिंग आइटम सप्लाई करना है धनबाद ब्रांच में, ठीक। फिर उसके बाद आप देख रहे हैं Tender वैल्यू लिखा हुआ है, यानी कि आपका कितना का काम है, तो देख रहे हैं दो लाख रुपए का काम है ये। उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे लोकेशन लिखा हुआ है, यानी किस लोकेशन के लिए काम है, धनबाद लोकेशन के लिए काम है। किस तरह का प्रोडक्ट आपको सप्लाई करना है, यहाँ पे लिखा हुआ है पेपर प्रिंटिंग, फोटोकॉपी पेपर्स, यानी कि आपको स्टेशनरी का आइटम जो है आपको सप्लाई करना है। उसके बाद आप देख रहे हैं बिड की वैलिडिटी कितनी है, एक सौ अस्सी दिन है। बिड वैलिडिटी क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि अगर आपको काम मिल गया, आपने Tender फिल किया और आप एल वन हुए तो आपको वो काम इशू हो गया। उसके बाद क्या होता है कि अगर उसके बाद अगर आपका एल ओ ए इशू नहीं होता है एक सौ अस्सी दिन पे, तब ये बिड जो है एक्सपायर कर जाएगा। आपको एक सौ अस्सी दिन के अंदर आपको एल ओ ए इशू हो जाना है और वर्क ऑर्डर भी इशू हो जाना है। अगर इशू नहीं होता है तो आपका वन एटी डेज के अंदर में जो है Tender जो है एक्सपायर कर जाएगा। उसके बाद आप देख रहे हैं पीरियड ऑफ वर्क, यानी कि आपको इस काम को कितने साल तक आपको करना है, तीन सौ दिन, यानी कि आपको एक साल तक के लिए जितने भी रिक्वायरमेंट रहेंगे पेपर प्रिंटिंग फोटोकॉपी पेपर के लिए बीएसएनएल ऑर्गेनाइजेशन में आपको सप्लाई करते रहना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे, आप नीचे देख रहे हैं लिखा हुआ है क्रिटिकल डेट्स, यहाँ पे बहुत सारे डेट यहाँ मेंशन किए रहेंगे, आप इसको अच्छे से पढ़ेंगे। जैसे कि पब्लिश डेट, यानी किस डेट में ये पब्लिश हुआ है, आप देख रहे हैं उन्नीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को पब्लिश हुआ है। फिर document download sale start date, यानी कि फ्रेंड जब ये पब्लिश होता है तब आप इस डॉक्यूमेंट को जो है किस डेट से डाउनलोड कर सकते हैं, तो सेम डेट से जो है आप डाउनलोड कर सकते हैं। क्लेरिफिकेशन स्टार्ट डेट, इसमें कोई भी आपको क्लेरिफिकेशन नहीं दिया जाएगा। उसके बाद आप देख रहे हैं बिड सबमिशन स्टार्ट डेट, यानी कि फ्रेंड्स आप किस डेट से बिड सबमिशन कर सकते हैं वो डेट यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। Then bid किस दिन ओपन होगा वो डेट यहाँ मेंशन किया गया है। फिर उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ बिड सबमिशन एंड डेट, यानी कि बिड का लास्ट सबमिशन डेट कब है वो यहाँ पे मेंशन किया गया है। उसके बाद जब आप नीचे देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ tender document, N I T document, यानी कि नोटिस इनवाइटिंग Tender डॉक्यूमेंट इसको बोलते हैं। तो यहाँ पे देख रहे हैं ये पीडीएफ फॉर्म है, तो आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे, जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको ये कैप्चा फिल करना पड़ेगा यहाँ पे। उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना पड़ेगा। Then again आपको स्क्रॉल डाउन करना है, फिर आपको इस पीडीएफ फाइल पे आपको क्लिक करना पड़ेगा, फिर ओपन कर लेंगे। जैसे ही ओपन करेंगे फ्रेंड्स, आप देख रहे थे जो भी मैंने आपको बीएसएनएल का Tender के बारे में मैं आपको बता रहा था, तो वो Tender जो है यहाँ पे आपको पीडीएफ फॉर्म में जो है आपको दिखाई देगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे टेबल ऑफ कंटेंट है, क्या क्या ये कंटेंट किया हुआ है, ये सारी चीज़ जो है इसमें दिया रहेगा। तो आप देख रहे हैं फ्रेंड्स यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ कुछ जनरल कंडीशन यहाँ मेंशन किया गया है, आप इसको पढ़ लेंगे। उसके बाद पीरियड ऑफ कॉन्ट्रैक्ट लिखा हुआ है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे दिया हुआ है, तो आप इसको थोड़ा रीड कर लेंगे अगर आपको इस Tender को फिल करना रहेगा तो। तो फ्रेंड्स उसके बाद आप देख रहे हैं कि वर्क आइटम डॉक्यूमेंट, यानी कि फ्रेंड्स यहाँ पे जो है आपको वर्क आइटम का डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे दिया गया है। अगर आपको इसको डाउनलोड करना है तो आप यहाँ देख रहे हैं डाउनलोड एस जिप फाइल है, तो आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको जिप फाइल डाउनलोड हो जाएगा। आप देख रहे हैं ये जिप फाइल डाउनलोड हो रहा है, आप देख रहे हैं ये डाउनलोड हो गया। आपको यहाँ ओपन करना है। ओपन करेंगे तो पहले आप देख रहे हैं यहाँ एक पीडीएफ फाइल है, तो आपको इस पीडीएफ फाइल को पहले ओपन करके चेक करना है। जब आप इस पीडीएफ फाइल को ओपन करेंगे तो इसमें आप देख रहे हैं बहुत सारे जो है जनरल टर्म एंड कंडीशन जो है यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे बी ओ क्यू मेंशन किया है, यानी कि बिल्स ऑफ क्वांटिटी, यानी कि आपको जो भी मटेरियल सप्लाई करना है उसका जो डिस्क्रिप्शन ऑफ आइटम है वो शो करेगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है अम्ब्रेला विथ स्टैंड, ठीक है ना, वो करना है। Wall painting in multi colour with B S N L logo, ये आपको करना है। फिर, फिर देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ flex banner and mounting. Then उसके बाद देख रहे हैं यहाँ पे मेंशन किया हुआ multi colour tariff chart glossy paper, PVC inflatable balloon with BSNL logo, round metal badge with two inch diameter with BSNL logo, canopy आपको सप्लाई करना पड़ेगा। ये सारे जो आइटम है आपको सप्लाई करने पड़ेंगे बीएसएनएल ऑर्गेनाइजेशन में, वो भी धनबाद लोकेशन के लिए। तो फ्रेंड्स उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ टीसी मार्केटिंग, यानी कि फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि ये टेक्नो कमर्शियल का जो है कंप्लायंस है, आपको इसको ऑन करना है। उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया आपको यस नो में यहाँ पे आपको आंसर करना है, तो आप इसको कर देंगे तो ये आपका टेक्नो कमर्शियल कंप्लायंस हो जाएगा। आप जैसा कि देख रहे थे यहाँ पे मैंने आपको बताया था।
कि आपको एक डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे टेक्नो कमर्शियल कंप्लायंस स्टेटमेंट। तो ये अभी जस्ट मैंने जो आपको दिखाया था वो टेक्नो कमर्शियल कंप्लायंस था। तो फ्रेंड्स उसके बाद आप देख रहे हैं नीचे में Tender इनवाइटिंग अथॉरिटी है, यानी कि जो भी ये Tender इशू किया है उसका अथॉरिटी का यहाँ पे पूरा नाम और एड्रेस मेंशन किया रहेगा। तो फ्रेंड्स आप इस प्रकार से Tender के डिटेल को आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आप Tender बाय ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू आप Tender कैसे search कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक कीजिएगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन नेम है और Tender काउंट, यानी कि कितने नंबर ऑफ Tender यहाँ पे इशू किए गए हैं। तो जैसे कि मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ, जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे डीवीसी लिखा हुआ है, यानी कि दामोदर वैली कॉर्पोरेशन। तो यहाँ देख रहे हैं 103 Tender जो है इशू किए गए हैं। तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर देख रहे हैं बहुत सारे जो है Tender इशू किए गए हैं डीवीसी की तरफ से। तो आपको जो भी Tender में वर्क करना है आप अपने हिसाब से यहाँ पे search कर लेंगे। जैसे कि मेरे को मैथन का Tender यहाँ पे लेना है तो मैं यहाँ पे search करूँगा M A I T H O N Maithon. तो आप देख रहे हैं यहाँ पे मैथन का Tender आया हुआ है। आप देख रहे हैं यहाँ पे दो Tender है और भी बहुत सारे Tender हैं नीचे में। आप इसको स्क्रोल डाउन करेंगे और भी नीचे बहुत सारे निकले हुए हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पे भी निकला हुआ है कंस्ट्रक्शन ऑफ रिटेनिंग वॉल। तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। जैसे ही मैं क्लिक करूँगा सेम आपका Tender का डिटेल आ जाएगा यहाँ पे। आप देख रहे हैं तो यहाँ पे कौन-कौन से डॉक्यूमेंट देने हैं आपको, ये डॉक्यूमेंट यहाँ पे पूरा दिए रहेंगे। प्लस आपको कितना Tender फ़ी देना है वो यहाँ मेंशन किया गया है। आपको कितना ई एम डी फ़ी आपको सबमिट करना है। तो यहाँ देख रहे हैं ई एम डी फ़ी जो है चार लाख पैंतीस हज़ार पाँच सौ बयालीस रुपया है। तो ये आपके लिए बहुत अच्छा न्यूज़ है। इसका जो ई एम डी है वो एग्जम्पशन अलाउड है, यानी अगर आपके पास में एम एस एम ई या एन एस आई सी का अगर सर्टिफिकेट है तो आपको ई एम डी और Tender फ़ी जो है आपको नहीं लगने वाला है। आप यहाँ पे देख रहे हैं कि क्या चीज़ का काम है, वो काम यहाँ पे मेंशन किया गया है। जैसे कि construction of retaining wall, random rubble masonry and boulder pitching work to protect the tower foundation of 220 K V D C Gola Ranchi transmission line. यानी कि फ्रेंड्स आप देखते होंगे एक ट्रांसमिशन लाइन गुजरता है जिसमें एक टावर लगाया जाता है, तो उसी टावर का यहाँ पे इंस्टॉलेशन का और कंस्ट्रक्शन का काम है। और ये जो वर्क है इसका वर्क वैल्यू कितना है आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है दो करोड़ सत्रह लाख सतहत्तर हज़ार एक सौ सोलह रुपये का। इसका जो Tender कैटेगरी है वो इलेक्ट्रिकल वर्क के अंतर्गत आएगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप Tender बाय लोकेशन और Tender बाय ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू आप इसको search कर सकते हैं। और फ्रेंड्स आप देख रहे हैं यहाँ पे Tender बाय क्लासिफिकेशन लिखा हुआ है। तो अब हम लोग देखेंगे कि आप Tender बाय क्लासिफिकेशन के थ्रू आप Tender कैसे search कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद आप देख रहे हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है सेलेक्ट क्लासिफिकेशन। तो यहाँ पे आपको यहाँ सेलेक्ट करना पड़ेगा कि आप किस क्लासिफिकेशन के थ्रू जो है Tender search करना चाहते हैं। जैसे फिक्स रेट हुआ और भी बहुत सारे रहते हैं यहाँ पे, पीस वर्क हुआ, मल्टी स्टेज है, सप्लाई है, तो जिसके थ्रू आप search करना चाहते हैं। जैसे कि मैं फिक्स रेट का search करना चाहता हूँ तो मैं क्लिक करूँगा, फिर उसके बाद ये कैप्चा यहाँ फिल करूँगा, then उसके बाद सबमिट पे क्लिक करूँगा। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे आप देख रहे हैं यहाँ पे जितने भी Tender डिस्प्ले हो रहे हैं ये सारे Tender में जो है एक ही कॉमन चीज़ है, यहाँ पे आपको फिक्स रेट आपको देखने को मिलेगा। अगर आपको देखना है वो फिक्स रेट कहाँ पे लिखा रहता है उसके लिए आपको किसी भी Tender पे आपको क्लिक करके देखना पड़ेगा। जैसे कि मैं इस पर क्लिक करूँगा, आप देख रहे हैं यहाँ पर ओपन होकर आ गया। उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ फॉर्म ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, आप देख रहे हैं यहाँ फिक्स रेट लिखा हुआ है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से जो है आप Tender बाय क्लासिफिकेशन के थ्रू आप Tender search कर सकते हैं।
देन उसके बाद फ्रेंड्स हम लोग देखेंगे कि आप इस सर्च के थ्रू जो है आप Tender कैसे सर्च कर सकते हैं। तो फाइनली जो है आपको इस सर्च पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप सर्च पे क्लिक कीजिएगा, आप देख रहे हैं एडवांस Tender सर्च आया हुआ है। तो आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, आप देख रहे हैं सिर्फ मैंडेटरी जो फील्ड है यही है, आपका देख रहे हैं स्टार का साइन है। तो यहाँ से आपको Tender Type सेलेक्ट करना है, यानी कि आप ओपन Tender करना चाहते हैं या लिमिटेड Tender, आप यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे। देन उसके बाद आप देख रहे हैं कि ऑर्गेनाइजेशन का नाम है, अगर आपको ऑर्गेनाइजेशन का नाम आपको सेलेक्ट करना है तो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं, अगर नहीं करना है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप डायरेक्टली सर्च पे भी क्लिक कर सकते हैं। जैसे कि मेरे को सी एस I R का Tender देखना है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। देन उसके बाद डिपार्टमेंट पूछा गया था, डिपार्टमेंट भी सेलेक्ट कर सकते हैं आप यहाँ से। जैसे कि मेरे को डिपार्टमेंट में धनबाद चाहिए तो मैं, आप देख रहे हैं यहाँ सिम्फर धनबाद है तो मैं इस पर सेलेक्ट कर लूँगा। फिर डिवीजन पूछा जा रहा है, आप डिवीजन भी सेलेक्ट कर सकते हैं, अगर डिवीजन नहीं सेलेक्ट करना चाहते कोई दिक्कत नहीं है। फिर उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे Tender आईडी, अगर आपको Tender आईडी पता है तो आप डायरेक्टली यहाँ सर्च कर सकते हैं। Tender कैटेगरी भी आप सेलेक्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, प्रोडक्ट कैटेगरी भी मेंशन किया हुआ तो आप उसको भी सेलेक्ट कर सकते हैं, अगर नहीं करना चाहते तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद फाइनली जो है हम लोग सिलेक्शन क्राइटेरिया में आएंगे। सिलेक्शन क्राइटेरिया में क्या है, यहाँ पे टू स्टेज बिडिंग है, एनडीए Tender है, प्रीफरेंशियल बिडिंग है, फिर Tender फी एग्जम्पशन है, फिर ईएमडी एग्जम्पशन है। तो फ्रेंड्स मुझे Tender फी एग्जम्पशन और ईएमडी एग्जम्पशन का Tender search करना है तो उसके लिए मैं इस पर क्लिक करूँगा दोनों पे। देन जो ये कैप्चा है आपको यहाँ फिल कर देना है। उसके बाद आपको सर्च पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सर्च पे क्लिक कीजिएगा, आप देख रहे हैं इतने सारे Tender अभी जो डिस्प्ले हो रहे हैं, इस Tender में आपको कोई भी Tender फी और आपको कोई भी ईएमडी नहीं लगने वाला है। इसमें आपका Tender फी और ईएमडी जो है एग्जम्पशन है। ईएमडी बोलने का मतलब यहाँ पे क्या हुआ फ्रेंड्स, अर्नेस्ट मनी डिपॉजिट। ठीक, अगर आपको चेक करना है तो मैं आपको एक Tender पे क्लिक करके दिखा देता हूँ। जैसे कि मैं renovation, upgradation, dispensary, toilet floor, aluminium partition ETC लिखा हुआ है, तो अब मैं इस पर क्लिक करूंगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, आप देख रहे हैं यहाँ पे Tender फी डिटेल लिखा हुआ है। यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, Tender fee exemption allowed yes किया हुआ है, यानी कि आपको Tender का फी नहीं लगने वाला है अगर आपके पास में एमएसएमई या एनएसआईसी का अगर सर्टिफिकेट है तो। उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे ईएमडी अमाउंट लिखा हुआ है कि अट्ठाईस हज़ार तीन रुपये आपको सबमिट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देखिए क्या लिखा हुआ है, E M D exemption allowed yes किया हुआ है। अगर यस किया हुआ है तो यानी कि आपको ईएमडी नहीं लगने वाला है अगर आपके पास में एमएसएमई या एनएसआईसी का सर्टिफिकेट है तो। तो फ्रेंड जैसा कि मैंने आपको लास्ट में Tender डिटेल बताया था, सेम Tender डिटेल जो है आपको यहाँ मेंशन किया रहेगा। आप इसी प्रकार से जो है आप चेक कर सकते हैं अपने Tender को और अपने Tender डिटेल जो है आप जान सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको Tender सर्च के रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे इस video के कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं आपको वहाँ आंसर करूँगा। और फ्रेंड्स मैं आपको एक बात और बता दूँ कि जितने भी वेबसाइट है Tender के रिगार्डिंग, वो सभी Tender के वेबसाइट जो है ऑलमोस्ट सेम ही होते हैं और उसका जो रजिस्ट्रेशन है वो सेम होता है। तो आपको घबराने की बात नहीं है। अगर मैं एक भी video अगर आपको बता दूंगा कि आप रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं तो आप उसी के थ्रू जो है आप हर एक Tender के वेबसाइट में आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मेरा नेक्स्ट video का आप वेट करें, मैं आपको उसमें बताने वाला हूँ कि आप अपना रजिस्ट्रेशन यानी कि आप अपनी कंपनी का रजिस्ट्रेशन कैसे करवा सकते हैं किसी भी Tender पोर्टल में। तो फ्रेंड्स video अच्छा लगे तो आप इसको लाइक एंड शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले इसी प्रकार के Tender के रिगार्डिंग video पाने के लिए। बस आज के लिए इतना ही इस video में। धन्यवाद, जय हिंद।